हेलो बच्चों, तो pgt आज मैथमेटिक्स का हम पार्ट टू लेकर आए हैं 2010 का Paper है और इसमें पूरा Paper कवर करवा देंगे, ठीक है। अब तक जो पार्ट वन हुआ है ना बच्चों, उसमें हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक ख़त्म करवाए हैं, एक से लेके पचास तक सारे क्वेश्चन के आंसर आपने आपको मैंने प्रोवाइड करवाए हैं। देखिए ये पूरा का पूरा ऐसा Paper था, ठीक है। तो आज मैं फिफ्टी वन से स्टार्ट करूँगा और अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप जल्दी से जाके देख सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी प्रोवाइड आपको करवा रहा हूँ, तो यहाँ से आप क्लिक करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो 51 क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 51 दे रखा है, if two function f and g और तीन स्टेटमेंट उसके साथ में दे रखी है, are continuous in close interval a b, derivable in open interval a b and f dash x is equals to g dash x for every x belongs to a b. तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है इनमें से, चारों में से? तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है उसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। इसके नीचे इसके जो है आंसर भी दे रखे हैं, मैंने बताया था ये सॉल्व है पूरा का पूरा Paper, तो आपको जो है आंसर इसके देख भी सकते हो और चाहो तो मैं आपको इसको solution भी दे दूंगा अगर आपको ये समझ में नहीं आते तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the area in x y plane enclosed by two mod x plus three mod y smaller than equal to six is. Area निकालना था, कौन सा इसका आंसर होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, twelve x square unit. Next question की ओर आ जाते हैं, the volume of a parallelepiped determined by the vectors u, v और w, तीन वेक्टर दे रखे हैं, इसकी वैल्यू क्या होगी आपसे ये पूछा गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है ना ट्वेंटी थ्री क्यूब यूनिट इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपको बोला है the equation of the plane passing through the point P naught minus three comma zero comma seven and perpendicular to the vector x is equals to five i plus two j minus k is. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है five x plus two y minus z plus twenty two is equals to zero इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, आपको बोला है कि if f dash x is equals to two x for every x and f zero is equals to zero then value of f two will be. F two का मान क्या होगा? बड़ा आसान है, आपको इसका डिफरेंशिएशन करके डायरेक्ट निकाल सकते हो आप इसको। तो मैं आपको बताता हूँ, इसका ऑप्शन नंबर फोर जो है यानी चार ही इसका करेक्ट आंसर आ रहा है। नेक्स्ट आ जाते हैं, आपको बोला है कि इनफाइनाइट सीरीज दे रखी है, इसका सम क्या होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है पाई बाय फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, द वैल्यू ऑफ इंटीग्रेशन आपसे पूछी गई है, इस इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होगी, तो इसका जो है ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा, minus one upon one plus e raise to power x. Next question की ओर आ जाते हैं। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट जो दे रखा है, आपको दे रखा है कि if f x is equals to log log x base e है जिसका नेचुरल लॉग है, देन एफ डैश ई की वैल्यू क्या होगी, तो इसकी होगी one upon e. Next question की ओर आ जाते हैं, आपको बोला है differentiation of sine inverse x with respect to cos inverse under root one minus x square. मैंने इसको करने का तरीका आपको समझाया है पहले भी ना, तो ये बड़ा आसान तरीका होता है इसको करने का। ऑप्शन नंबर अभी के लिए मैं बता रहा हूँ वन इसका आंसर होगा।
वन इसका आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। The value of c for which the function is continuous at x is equals to c is. आपको ये फंक्शन दे रखा है, इसमें सी की क्या वैल्यू रखें कि फंक्शन कॉन्टीन्यूस हो जाए x is equals to zero पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा नन ऑफ दीज, क्योंकि इसका जो आंसर आ रहा है, आंसर आ रहा है ट्वेंटी सेवन अपॉन टेन, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे कोई भी आंसर ऐसा नहीं है जिसमें ट्वेंटी सेवन अपॉन टेन लिखा हो, तो ऑप्शन नंबर फोर इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको कैटनरी की एक इक्वेशन दे रखी है y is equals to c cos hyperbolic x upon c. तो इसमें कौन सी जो इक्वेशन है वो सेटिस्फाई होती है, यानी करेक्ट है इसके लिए। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, S is equals to c sine hyperbolic x upon c. ये आपने शायद बी एस सी सेकेंड ईयर में आपने पढ़ी होगी, कैटनरी का पूरा का पूरा चैप्टर है, एक यूनिट है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि मैक्लोरियन थ्योरम से एक्सपेंशन क्या होगा ई की पावर एक्स कॉस एक्स का। तो इसका जो है ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा, one plus x minus two x cube upon three factorial और आगे तक पूरा का पूरा कर रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। आपको बोला for what value of k the equation two x minus three y plus two z is equals to a and five x plus four y minus two z is equals to minus three and x minus thirteen y plus k z is equals to nine will not have a unique solution. के की कौन सी वैल्यू के लिए नहीं होगा आपसे ये पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो है टू करेक्ट आंसर होगा तीन के लिए। नेक्स्ट आ जाते हैं, आपको बोला है कि अगर ए बराबर हो वन वन ज़ीरो वन तो value of a plus a square plus a cube plus dot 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 a raise to power n minus one की क्या होगी। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है n minus one one n by two zero one जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोल रखा है कि if y is equals to under root x plus a minus under root x minus a upon under root x plus a plus under root x minus a then one plus y square upon y की वैल्यू क्या होगी, आपसे ये पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा two x upon a. Next आपको क्वेश्चन दे रखा है the value of log two sixteen log sixteen by fifteen twelve log twenty five by twenty four seven log eighty one by eighty, इसकी वैल्यू क्या होगी। इसकी वैल्यू होगी ऑप्शन नंबर फोर ऑप्शन यानी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। आपको बोला है a certain sum is invested at a compound interest of eight percent per year, in how many years will the amount be double. कितने ईयर्स के बाद में अमाउंट डबल हो जाएगा। अच्छा, ये तो बच्चे बड़े आराम से निकाल लेते हैं। इन्होंने क्या करा ना, थोड़ा सा टफ करने के लिए क्वेश्चन को इन्होंने लॉग की फॉर्म में आंसर दे रखे हैं। तो ऑप्शन नंबर टू जो है बच्चे इसका करेक्ट आंसर होगा। इन्होंने इसका solution नहीं दिया है, लेकिन फिक्र मत करिए आप, मैं इसका solution ज़रूर आपको प्रोवाइड करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। आपको बोला है how many real numbers are there in the interval two comma seven. Open interval है, आपसे बोला है कि इसके बीच में कितने रियल नंबर्स हो सकते हैं। तो इनफाइनाइट रियल नंबर हो सकते हैं, आपको पता है two point one, two point zero zero one, ये सारे नंबर हो सकते हैं, two point zero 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 one या नाइन नाइन नाइन, बड़े सारे हो सकते हैं, आप गिन नहीं सकते, तो नन ऑफ दीज इसका आंसर होगा, ठीक है। फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोला गया कि If the roots of the equation y square minus under root two x plus three is equals to root three is equals to zero are alpha and beta, then alpha power four beta power four will be equal to, तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा sixteen minus eight root three. Next question की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन आपको बोला गया है कि H C F of x square plus two x minus eight and x square plus x minus twelve will be, इन दोनों का एच सी एफ क्या होगा? तो कॉमन फैक्टर जो होते हैं ना दोनों के, वही इनका एच सी एफ होता है। तो आपको कहना क्या है कि पहले की भी कॉमन फैक्टर यानी फैक्टर कर देना है सॉल्व करके, दूसरे की भी सॉल्व करके फैक्टर कर देना है। इन दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है? एक्स प्लस फोर, तो एक्स प्लस फोर ही इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। If three numbers are in H P यानी harmonic progression and if sum of their reciprocals is fifteen and product of their reciprocal is eighty then the numbers are, तो नंबर्स क्या होंगे? वो होंगे one by two, one by five और एट। नेक्स्ट आपको बोल रखा है if three raise to power four n plus two, five raise to power two n plus one is completely divisible by, किससे डिविजिबल होगा? तो ये होगा फोर्टीन से, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the frequency by of the values zero one two three up to n of a variable are given by q raise to power n n C one combination का पार्ट है, और q raise to power n minus one into p और n C two q raise to power n minus two into p square, ऐसे करते करते p raise to power n तक है। Then mean value mean variable will be where p plus q is equals to one. ठीक है, थोड़ा टफ क्वेश्चन है ये, इसकी वैल्यू वैसे जो आंसर आ रहा है वो होगा एन पी, इसका करेक्ट आंसर होगा option number two. Next question की ओर आ जाते हैं। आपको बोला है सेवेंटी फोर में A and B takes round of a circular path of radius uh, 36 meter in the opposite direction starting from a fixed point O. When I reach uh, the starting point O, then at the first time he meets A at the third time. ठीक है, then the ratio of the speed of A and B will be, तो ये होगा three ratio one, option number two इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है which of the following is not a group, कौन सा स्ट्रक्चर जो है वो ग्रुप को नहीं दर्शाता है, आप सही बोला है। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, वो आपको दिख ही रहा है। ठीक है ना। नेक्स्ट आपको बोल रखा है if the sum of four consecutive terms of an AP is twenty eight and the sum of their squares is two one six then the difference of two terms will be, तो इसका ऑप्शन नंबर वन, वन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन बोला है कि साइन फिफ्टी कॉस एट्टी माइनस करके अपॉन साइन थर्टी साइन ट्वेंटी की वैल्यू क्या होगी, तो क्या वैल्यू होगी इसका ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, टू वैल्यू इसकी होगी। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि if the angles of a triangles are in A P and the ratio of sides B and C is root three and root two, ठीक है, root three ratio root two, then angle A will be, angle A की वैल्यू क्या होगी, तो वो होगी seventy five degree, option number four इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आ जाते हैं, आपको बोला गया ठीक है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन दे रखा है if sine theta plus sine five theta is equal to sine three theta then theta will be equal to, theta की वैल्यू क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है थर्टी डिग्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, flag is fixed on a fifty metre high tower If the angle of elevation of the top of the flag from a point at a distance equal to height of the tower from the base of the tower is 75 degree, then the height of the flag will be. तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट आपको बोल रखा है साइन थीटा अगर हो one zero one three upon one zero one four theta, then theta will be equal to, theta की वैल्यू पूछी गई है आपसे, तो टू डिग्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है एटी सेवन में इस एक्सप्रेशन का वैल्यू क्या होगी, यानी जब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या आंसर आएगा। तो इसका answer minus one by two आएगा। इसका सॉल्यूशन उन्होंने पूरी तरीके से दिया नहीं है, मैं आपको इसको पूरा सॉल्व करके बताऊंगा कि कैसे सॉल्व होता है ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। आपको बोला गया है कि इनमें से कौन सा फॉर्मूला जो है वो रॉन्ग है, रॉन्ग पूछा गया है, ठीक है ना, कौन सा वाला रॉन्ग है आपको ये बताना है कि ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये फॉर्मूला नहीं होता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। If z is equal to two plus two iota root three raise to power hundred हो तो रियल और इमेजिनरी जेड की वैल्यू बताओ। तो रियल और इमेजिनरी जेड का मतलब ये होता है कि रियल पे क्या आ रहा है, क्या आ रहा है टू, और इमेजिनरी पे क्या आ रहा है टू रूट थ्री। इसको जब डिवाइड करोगे तो कितना आ रहा है वन अपॉन रूट थ्री, तो इसका जो होगा ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। ज़्यादातर बच्चे क्या करेंगे इसकी पावर हंड्रेड कर देंगे, लेकिन आपसे हंड्रेड नहीं, आपसे खाली रियल और अपॉन इमेजिनरी क्या होगा ये पूछा गया है, तो वन अपॉन रूट थ्री जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। आपको बोला गया कि if tan theta plus iota phi is equals to cos alpha plus iota sine alpha, then इनमें से कौन सी वैल्यू जो है वो सही होगी थीटा की, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा n pi by two plus pi by four. Next question की ओर आ जाते हैं। आपको बोला है कि a circle of radius a is drawn with with centre O from the point P, a tangent is drawn on the circle which touches the circle at the point Q. Q is perpendicular drawn from Q on AP. If OP is equals to, sorry, OP is equals to L, then QT is equals to, QT की वैल्यू क्या होगी, तो ये होगा ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ जाते हैं। आपको बोला है which of the following is construction is being represented by the equation, ये किस चीज़ की इक्वेशन है, तो आपसे ये पूछा गया है, ये जो है नन ऑफ दीज इसका आंसर होगा, ठीक है। फिर आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको बोला गया है कि if x is very small in comparison with a, then इसका एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी, नियरली इक्वल किसके होगा ये, जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ऑप्शन नंबर टू जो है उसका करेक्ट आंसर होगा two minus three x square upon four a square. Next question की ओर आ जाते हैं। देखिए बच्चों क्वेश्चन आपको एटी नाइन ये दे रखा है कि if triangle A B C is a triangle, okay, the side A is equals to B is equals to आपको दी है और एंगल भी दे रखा है pi by three, C angle जो दे रखा है, तो एंगल बी की वैल्यू पूछी गई है, तो इसकी होगी sixty degree, option number third इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आ जाते हैं, a balloon always remain spherical when air is filled in it, then its radius increases at what rate the volume will increase with respect to the radius if the radius is four unit. तो क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन है बच्चों, ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। अ बलून सॉरी नाइन्टी वन आपको बोल रखा है the curve u is equal to x raise to power five minus five x four plus five x cube minus one on the origin will be. तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड जो होगा नाइदर मैक्सिमम नॉर मिनिमम होगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ जाते हैं, आपको बोला if the slant height of the cone L is L then the maximum volume of the semi vertical angle will be, क्या होगी? ये होगी tan inverse root two, option number one इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आ जाते हैं if e smaller than one then the equation one upon r is equal to one plus e cos theta called, ये कौन सी इक्वेशन होगी? ये होगी इलिप्स की इक्वेशन, जब एसेंट्रिसिटी जो होती है वन से कम हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, आपको बोला है the shortest distance between the line, shortest distance यानी एस डी का आपको फॉर्मूला लगा के निकालनी है। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा twelve upon under root three forty. Next question की ओर आ जाते हैं, the volume of a sphere passing through the circle x square plus y square is equal to four and z is equal to zero at the point one two minus one is, तो क्या होगी? ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा twenty root five pi upon three. फिर आपको दे रखा है a ship moving at a velocity of twelve kilometre per hour towards the north observe another ship which is ten kilometre east of this ship and moving with a velocity of 16 kilometer per hour uh, towards west. After some time they are uh, at the minimum distance. आगे आपको बोला गया है कि minimum distance from each other, then what is the distance, minimum distance between them at this time. Okay, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, the horse power of an engine with which lifts 300 kilogram of water per second from a depth of 100 metre is, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। क्यों होगा इसका मैं आपको बता देता हूँ। इसका फॉर्मूला होता है P is equals to M G H, इसमें जब वैल्यू रखोगे आप, ठीक है, एम जी एच, तो क्या होगा, ये three into ten raise to power five आएगा, जो कि इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। फिर आ जाते हैं, आपको बोला है stone falls from the rest from some height and reaches the earth in five second. Uh, if after three second of fall the stone is stop again and allowed to fall, then how much time will it take to reach the ground? तो कितना टाइम लगेगा इसको? लगेगा फोर सेकंड। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं, आपको बोला vectors two i minus j minus four k, i minus three j minus five k और three i minus five four j minus four k are the sides of a triangle, which one of the following is the angle between them. तो नन ऑफ दीज इसका भी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन आपको बोला गया कि if A is equals to one one one, vector में दे रखा है आपको, सी भी दे रखा है, दो वेक्टर्स हैं ये, तो what will be the vector B if A cross B is equals to C हो और A dot B is equals to ten हो, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा थ्री कॉमा थ्री कॉमा थ्री, ठीक है। सबसे पहले इसकी ना पोजीशन वेक्टर निकालना, उससे ही निकलेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है the equation of the plane passing through the points आपको ये तीन पॉइंट्स दे रखे हैं, ये ए है, ये बी है, ये सी है, इसकी इक्वेशन होगी क्या प्लेन की। तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन पूछी है तो वही आपको फॉर्मूला लगाना है और उससे आंसर निकल जाएगा। नेक्स्ट आपको बोला है इस एक्सप्रेशन की यानी इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होगी इनमें से, ये क्लास ट्वेल्थ का ही है, आप एक्सरसाइज सेवन पॉइंट इलेवन में ये क्वेश्चन मिल जाएगा आपको, ठीक है, पूरा वही क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है ना वो ऑप्शन नंबर फोर होगा, नन ऑफ दिस, क्योंकि इसका आंसर जो आ रहा है ना वो आप यहाँ पे मैं दिखाता हूँ पाई बाय फोर आएगा, ठीक है, पाई बाय फोर आएगा और ऊपर देखो पाई बाय फोर कहीं पे भी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है if f x is equal to एक फंक्शन दे रखा है one upon sine one upon x minus a, तो पॉइंट ए क्या होगा, तो वो होगा डिसकॉन्टिन्यूस होगा और डिसकॉन्टिन्यूटी जो होगी वो फर्स्ट काइंड की डिसकॉन्टिन्यूटी होगी, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the area of the curve surface of the figure constructed by a rotation of the line passing through and in between the point zero zero and B A around y axis is, option number third इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोला the extremities of a heavy string of length two L and weight two L W are attracted to two small rings which can be side, uh, slide fixed on a fixed wire. Each of these rings is acted on, uh, by a horizontal force equal to LW. The distance between the ring is. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा L log one plus root two. Next question की ओर आ जाते हैं। आपको बोला गया है कि if the circles x square plus y square is equal to a square, आपको एक इक्वेशन दे रखी है टचेस ईच अदर एक्सटर्नली, यानी ये दोनों सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं, तो uh, इनमें से कौन सी कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई होगी आपसे ये पूछा गया, तो ये होगी g is equal to a plus b. Option number four इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आपको बोला if the eccentricities of two ellipse, पहला इलिप्स ये दे रखा है, दूसरा इलिप्स ये दे रखा है, आर इक्वल, तो ए बाई बी की वैल्यू क्या होगी, तो ये होगी थर्टीन अपॉन फाइव। इसका correct answer option number third होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। The middle term of the expansion, इस एक्सपेंशन की मिडिल टर्म पूछिए, मिडिल टर्म का सीधा सीधा फॉर्मूला लगाना है आपको, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। If the set A has P element, B जो है उसमें क्यू एलिमेंट है, तो ए क्रॉस बी में कितने होंगे, तो वो आपको पता है पी इंटू क्यू इसका आंसर होता है, तो P Q option number third इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। For two, for any two sets A and B, A minus B union B minus A किसके इक्वल होता है, तो ये होता है ऑप्शन नंबर थर्ड के, A union B minus A intersection B के। फिर आ जाते हैं the reversive effect on effective force, reverse effective force acting on each particle of a body and the external force of the system are, ठीक है, तो ये कैसी होती है, तो ये इक्विलिब्रियम में होती है, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, एम आई का क्वेश्चन पूछा है, of an elliptic area of mass M and semi axis A and B about the diameter of length two R is, कितना होता है, तो ये होता है one upon four M A B upon R square. Next question की ओर आ जाते हैं। If R T is equal to आपको दे रखा है five T square I plus T J minus t cube k, then the value of integration this, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो ये होगी minus fourteen I seventy five J और फिफ्टीन के माइनस का। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि, अ, at the point x is equal to one the given function, इसका में से कौन सा वाला सेटिस्फाई होगी कंडीशन, तो ये कॉन्टीन्यूस होगा लेकिन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बोल रखा है C G centre of gravity का क्वेश्चन दिया है, of solid figures form, figure formed by revolving, uh, a quadrant of ellipse about its minor axis is, तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the three forces P Q R act along the sides B C, C and A B of a triangle A B C are taken in order in if their resultant passes through the centroid of the triangle ABC, then इनमें से कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होगी, तो ये होगी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर होगा, P upon A plus Q upon B plus R upon C is equal to zero. फिर आपको बोला है कि ये चारों में से इस इंटीग्रेशन का कौन सा आंसर करेक्ट होगा, तो जब आप इस इंटीग्रेशन का एक्सप्रेशन करोगे तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर आएगा, pi square upon two A B. Next question की ओर आ जाते हैं। आपको बोला गया है कि, uh, value of this function limit s tends to zero n tends to infinity, sorry, summation r is equals to one to n r raised to power four plus n raised to power four, uh, और ऊपर जो दे रखा है वो दे रखा है आर क्यूब, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ये होगा one upon four log two, इसका करेक्ट आंसर होगा जब आप, अ, समीशन का फॉर्मूला लगाओगे इसमें तो। फिर आपको बोल रखा है कि इफ द मैट्रिक्स, अ, आपको दे रखा है तो कैले हैमिल्टन थ्योरम से इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसकी वैल्यू होगी option number two, uh, zero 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 zero, null matrix बन जाएगी एक। उसके बाद आपको बोला है इफ वेक्टर्स, लास्ट के क्वेश्चन बचे हैं, आपको तीन वेक्टर्स दे रखे हैं और of vector space R cube R are linearly independent, then x की वैल्यू क्या होगी, तो ये होगी ऑप्शन नंबर थ्री जीरो। नेक्स्ट आपको दे रखा है if V is a vector space of two cross two matrices over a field F, then dimension of V, dimension V के डायमेंशन क्या होंगे, तो ये होंगे फोर, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रखा है if F from G to G dash is a homomorphism of a group G into group G dash with kernel K, then K की वैल्यू क्या होगी इनमें से, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है उसका ना K is a normal sub group of G, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन आपको दे रखा है if F from R to R और G from R to R दो मैपिंग है जिस तरह, और इसमें फंक्शन दे रखा है, डिफाइन कर रखा है F x is equal to x square और g x is equal to x square plus two, तो कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होगी, ऑप्शन नंबर वन जो है F O G is not equal to G O F operation जो है वो करेक्ट नहीं होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि इसका solution क्या होगा, क्रैमर्स रूल से आप निकाल सकते हो, बड़े आराम से निकल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा, टू माइनस वन और थ्री। नॉर्मल आप जो क्लास ट्वेल्थ का रूल है उससे भी निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। आपको बोला है इफ दी, और ये लास्ट क्वेश्चन है, if the roots of equation L x square plus N x plus N is equal to zero are in A P, then P ratio Q Are in ratio sorry P ratio Q then इसकी वैल्यू क्या होगी? तो इसकी वैल्यू होगी ऑप्शन नंबर वन ज़ीरो। तो देखिए बच्चों, हमने जो है ये सारा का सारा Paper ख़त्म कर लिया है और इसी के साथ जो है ये 2010 का जो Paper है ये पूरा ख़त्म हो गया है। ठीक है, तो अगर आ, आपको और किसी अपने सब्जेक्ट का भी Paper चाहिए, आपको लग रहा है कि वो अभी तक अपलोड नहीं हुआ है या आपको मिल नहीं रहा है कहीं पे, तो मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करवाऊँगा। ठीक है, और इसी के साथ जो है 2010 के साथ में 2000 से सन 2000 से लेके मैं 2018 तक जितने भी Paper हुए हैं 19 तक, ठीक है, मैं सारे के सारे आपको सॉल्व करवाऊँगा। तो तब तक बने रहें हमारे साथ में। धन्यवाद।